हेलो बच्चों, once again welcome back to study Cure YouTube channel. तो हम फिजिक्स पढ़ रहे थे। फिजिक्स में हम क्या पढ़ रहे थे? capacitor पढ़ रहे थे, संधारित्र पढ़ रहे थे। इसी सीक्वेंस में आज मैं आगे चलूँगा, ठीक है। इसके पहले हमने क्या पढ़ लिया था? हमने ये पढ़ लिया था कि capacitor की प्लेट के बीच में कितनी एनर्जी स्टोर होती है, ठीक है बच्चों। और हमने क्या पढ़ा था? capacitor का कॉम्बिनेशन को पढ़ लिया था, उसका डेरिवेशन पढ़ लिया था कि सीरीज और पैरेलल कॉम्बिनेशन में क्या क्या चीज़ें निकल के आती हैं, ठीक है। आज हम क्या करेंगे बच्चों, आज हम इसी पे कुछ क्वेश्चन को प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। तो चलिए मैं आपको कुछ क्वेश्चन दिखाता हूँ। <coughs> बच्चों सबसे पहले आप ये जान लीजिए, आप कैसे जानेंगे कोई सर्किट सीरीज में है या कोई सर्किट पैरेलल में है, आप ये कैसे जान पाएंगे, ठीक है। इस चीज़ को आप देखिए। जैसे बच्चों मैं आपसे बोलूँ कि आपने ये क्या बना दिया, तीन capacitor को ऐसे जोड़ दिया, ठीक है। तो आप कैसे जानेंगे कि ये सीरीज में ही है या पैरेलल में ही है, कैसे आप पता लगा पाएंगे? ये पहला capacitor सी वन है, ये सी टू है, ये सी थ्री है, ठीक है। अब बच्चों अगर यहाँ से कोई क्यू चार्ज अंदर जा रहा है, ठीक है, मान सपोज करो अगर कोई क्यू चार्ज इस साइड से अंदर जा रहा है, तो यहाँ पे क्या कोई नोड है डिवाइड करने के लिए? नहीं है ना। तो क्या वही क्यू सेम चार्ज इसी में आएगा, वही क्यू सेम इसमें भी आएगा, वही क्यू सेम इसमें भी आएगा। बच्चों मेरा कहने का मतलब ये है कि ऐसे कोई यहाँ पे टी की तरह नोड पॉइंट तो नहीं है ना, कि जैसे यहाँ से कोई क्यू चार्ज गया अंदर, इधर दूसरा आवेश गया, इधर दूसरा चार्ज चला गया, मतलब इधर दूसरा क्यू, इधर दूसरा क्यू, अलग अलग। जैसे यहाँ से क्यू आया, ऐसा तो नहीं हुआ इधर क्यू वन इधर क्यू टू बट गया, तो यहाँ से आप बोलते थे क्यू बराबर Q one plus Q two, ऐसा कंडीशन तो नहीं हुआ ना इसमें। इसमें तो कोई ऐसा पॉइंट ही नहीं आया ना बटने के लिए, केवल सीधा सीधा आ गया ना। तो जहाँ पे ऐसे बेंड पॉइंट आता है, जिसे हम नोडल पॉइंट या फिर नोड भी बोलते हैं, ठीक है, तो वहाँ पे चार्ज बढ़ता है, चार्ज डिवाइड होता है। जैसे आप रेजिस्टिव सर्किट में पढ़े होंगे, जब आप रजिस्टर के बारे में पढ़ रहे थे तो वहाँ पे आपने देखा होगा कि करंट वहीं पे डिवाइड होगा जहाँ पे क्या हो, कोई मोड़ आए, यानी कि बेंड आए, नोड आए। आप ऐसी भाषा में का यूज भी कर सकते हैं समझने के लिए, ठीक है। लेकिन यहाँ के केस में क्या है, कोई नोड नहीं है तो ऐसे ही जा रहा है सेम, ठीक। अब जैसे मैं बताऊं कि अगर ऐसे ना हो के सर्किट आपका कैसे होता, थोड़ा ऐसे होता, मतलब यहाँ पे एक capacitor लगा होता, ठीक है, फिर एक capacitor यहाँ पे लगा होता, फिर ऐसे लगा होता, ठीक, ऐसे जुड़ा होता, फिर यहाँ पे कोई ऐसे बैटरी लगी होती। तो आप यहाँ से बोल सकते थे कि यहाँ इसका कैपेसिटेंस ये क्यू वन है, ये क्यू टू है, ये क्यू थ्री है, ठीक है। अरे कैपेसिटेंस मतलब C one C two C three है आवेश, ठीक है। यहाँ का आवेश क्या है, क्यू वन है, यहाँ का क्यू टू है, यहाँ का क्यू थ्री है। यहाँ पे आवेश क्यों अलग है, ठीक है, यहाँ पे आवेश क्यों अलग है? और यहाँ पे अलग इसलिए है क्योंकि जैसे यहाँ से कोई आवेश चला क्यों, ठीक। तो यहाँ पे इसके लिए अलग आवेश आएगा, ठीक, फिर यहाँ से ये अलग आएगा, फिर ये अलग आएगा, फिर यहाँ पे ये अलग जाएगा। ऐसा क्यों होगा बच्चों? क्योंकि नोड पॉइंट मिल रहा है, वहाँ पे आवेश बट रहा है, डिवाइड हो रहा है। तो कोई चीज़ बट होगी, बटेगी, डिवाइड होगी, तो उसकी वैल्यू अलग नहीं हो जाएगी, डिफरेंट आएगी, ठीक है। तो इस प्रकार से आप डिटरमाइन कर सकते हैं कौन सा चार्ज सीरीज में है, कौन सा चार्ज पैरेलल में है, ठीक है। ये एक तरीका है डिटरमाइन करने का। जब कहीं भी आपको चार्ज बढ़ता हुआ दिखे तो वो क्या हो जाएगा, पैरेलल में हो जाएगा। और किसी सर्किट में, यानी सॉरी किसी capacitor में अगर सेम चार्ज, वही चार्ज लाई कर रहा है, वही चार्ज एंटर कर रहा है बार बार, तो किस में हो जाएगा, सीरीज में हो जाएगा, और बढ़ रहा है तो पैरेलल में हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए मैं कुछ क्वेश्चन लेता हूँ, आपको समझ में आएगा इससे और अच्छे से। ये देखिए बच्चों, मैं सिंपल क्वेश्चन से शुरुआत करता हूँ पहले। ये दो पॉइंट हैं, ये ए पॉइंट है और ये बी पॉइंट है। यहाँ पे कैपेसिटेंस कितना है, दस फैरेड है, यहाँ पे भी दस फैरेड है, यहाँ पे भी दस फैरेड है, ठीक है। और कोई आपसे पूछ दिया find the capacitance between C A B, मतलब सी ए और बी के बीच में कैपेसिटेंस बतानी है टोटल कितनी आएगी, ठीक है। तो बच्चों आप पहले क्या देखेंगे, कौन सा सीरीज में कौन सा पैरेलल में। जैसे अगर यहाँ से कोई क्यू चार्ज चला, ठीक है, तो उसे दो रास्ते मिलने हैं, एक इधर वाले एक इधर वाले, ठीक है। अगर इधर क्यू वन गया, इधर क्यू टू गया, तो क्या यही सेम क्यू वन इन दोनों में आएगा? क्योंकि यहाँ पे तो नोड थोड़ी ना है, तो सेम क्यू वन इन दोनों में आ रहा है, तो यहाँ पे भी क्या आ जाएगा, क्यू वन आ जाएगा, और यहाँ पे भी क्यू टू, लेकिन इधर क्या आएगा, इस पर क्यू टू आएगा, ठीक है। तो यानी कि बच्चों इसमें same Q one Q two क्या है, बराबर है, मतलब यहाँ भी क्यू वन यहाँ भी क्यू वन, ठीक है। तो क्यू वन क्यू वन बराबर है, यानी दोनों में सेम चार्ज आ रहा है ना, तो ये दोनों सीरीज में होगा, ठीक है। तो सीरीज में आपने क्या फॉर्मूला पढ़ा है, वन अपन सी बराबर one upon C one plus one upon C two, this is the formula of series, ठीक। जब सीरीज में होगा तो हम ये फॉर्मूला यूज़ करेंगे। तो दो कैपेसिटेंस सीरीज में जुड़े हैं, उसको आप जोड़ जोड़ दीजिए फिर, तो क्या करेंगे आप one upon ten plus one upon ten, इसको आप सॉल्व कर देंगे कितना आ जाएगा, दो बाई टेन आ जाएगा, ठीक है। वन अपन सी बराबर, तो सी बराबर बच्चों कितना हो जाएगा, टेन बाई टू यानी पाँच फैरेड। यानी बच्चों आपने इन दोनों को जोड़ दिया तो कितना आ गया, पाँच आ गया, ठीक है। इन दोनों को जोड़ दिया तो कितना आ गया, पाँच आ गया, ठीक। तो क्या इतना आ गया, ये पाँच आ गया। अब इस पाँच फैरेड को दस के साथ क्या करना है, पैरेलल में जोड़ देना है, ठीक है। ए और बी है। पैरेलल में क्या होता है फॉर्मूला, सी बराबर C one plus C two, तो आप डायरेक्टली जोड़ दीजिए, सी बराबर कितना हो जाएगा, पाँच प्लस दस यानी कि दस और पाँच पंद्रह फैरेड आपका आंसर हो गया, ठीक है।
तो इस प्रकार से आप फाइंड करेंगे। मैंने आपको सबसे सिंपल सवाल लेके बताया है। इस प्रकार से चीज़ों को आप डिटरमाइन करेंगे, ठीक है। जो पहले सीरीज़ में है उसको सीरीज सीरीज में ऐड कर लेंगे, फिर जो पैरेलल में है बच्चों उसे पैरेलल में ऐड कर लेंगे, ठीक है। इस प्रकार से आप लगाएंगे। मैं एक सवाल और लेता हूँ बच्चों, आपके बुक में बहुत सवाल है, आप मैक्सिमम क्वेश्चन को प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। आपके लिए अच्छा होगा जितना आप क्वेश्चन को प्रैक्टिस करेंगे। अब जैसे मैं बोलूँ बच्चों आपसे, जैसे ये बच्चों मान लो सब पे कितना है, पाँच का आवेश है, पाँच फैरेड का, ठीक। सब पे कितना आवेश है, पाँच फैरेड का। तो आप कैसे इसे सॉल्व करेंगे? सबसे पहले आप वही चीज़ों को देखिए फिर से, कौन सा सीरीज कौन सा पैरेलल में है। यहाँ पे दो पॉइंट है, ये पहला पॉइंट ए है, ये बी है, ठीक है। क्या बताना है, सी ए बी बताना है, ए और बी के बीच में कितना कैपेसिटेंस होता है ये बताना है। तो सबसे पहले आप ये देखिए, ये पाँच और पाँच क्या है, सीरीज में है। जैसे यहाँ से कोई क्यू चार्ज चला तो यहाँ पे दो भाग में होता है, इधर क्यू वन हो गया है, इधर क्यू टू हो गया है। तो क्या ये यही क्यू वन इन दोनों में आएगा, तो ये दोनों सीरीज में हो गए। तो क्या यही क्यू टू इन दोनों में आएगा, तो ये भी दोनों सीरीज में हो गए। तो पहले इन दोनों को सीरीज में जोड़ दीजिए, जो आए उसको पैरेलल में जोड़ दीजिए, ठीक है। तो यहाँ भी पहले इन तीनों को सीरीज में, इन तीनों को सीरीज में, जो आए उनको पैरेलल में, ठीक है। तो हम देखते हैं, ठीक है, स्टार्टिंग से पहले पाँच और पाँच को पैरेलल में जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, वन अपन सी बराबर, सॉरी सीरीज में, तो one upon five plus one upon five बराबर कितना हो गया, टू अपन फाइव। तो सी बराबर कितना आ गया, फाइव बाई टू आ गया, ठीक है। तो यहाँ भी फाइव बाई टू, यहाँ भी फाइव बाई टू आ जाएगा, ठीक है। तो इसका फिगर कैसा हो जाएगा, ये किसका, हम इसको भी ऐड कर लेते हैं इधर इन तीनों को, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, वन अपन सी बराबर one upon five plus one upon five plus one upon five, तो वन अपन सी बराबर कितना आ जाएगा, ये दोनों क्या है, सीरीज में है, सीरीज में आप जोड़ दीजिए थ्री अपन फाइव, तो सी बराबर कितना आ जाएगा, फाइव बाई थ्री, ठीक है। तो क्या है, यहाँ भी फाइव बाई टू, यहाँ भी फाइव बाई टू आएगा, क्योंकि दोनों कैपेसिटेंस सेम है, तो ये ऊपर भी फाइव बाई टू, नीचे भी फाइव बाई टू, तो आपका एक फिगर क्या बन के आ जाएगा ऐसे, ये फाइव बाई टू हो गया, यहाँ भी बच्चों क्या हो जाएगा, फाइव बाई टू हो जाएगा फैरेड में, ठीक, फाइव फैरेड है ये। यहाँ पे कितना है बच्चों, फाइव बाई थ्री है ये, ये कितना है, फाइव बाई थ्री है बच्चों, ठीक, ये ऐसे हो गया, ठीक है। ये फाइव बाई टू, ये फाइव बाई टू हो गया, और वो फाइव बाई थ्री, वो फाइव बाई थ्री हो गया, ठीक है बच्चों। अब आप देखिए ये five by two five by two parallel में जोड़ दीजिए, इसको भी पैरेलल में जोड़ दीजिए, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, five by two five by two parallel में जुड़ जाएगा, तो five by two plus five by two बराबर कितना आ जाएगा, टेन बाई टू, यानी कितना आ गया ये फाइव फैरेड आ गया ये, ठीक है। अब उधर से क्या करें, फाइव बाई थ्री को पैरेलल में जोड़ दीजिए, ठीक है। सी बराबर क्या है बच्चों, फाइव बाई थ्री और फाइव बाई थ्री है, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पे कितना आ गया, टेन बाई थ्री आ गया, ठीक है, फैरेड आ गया, ठीक। तो कहने का मतलब क्या है, ये आपको अब एक लाइन में ये मिल गए, ठीक है। जैसे कि ये कितना आ गया, पाँच फैरेड आ गया, ठीक है। यहाँ भी क्या है, ये पाँच फैरेड है, और ये कितना है, टेन बाई थ्री फैरेड है, ठीक है। अब ये एक लाइन में आ गए तो ये सीरीज में है, आप इसे अब डायरेक्टली ऐड कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। अब देखिए सीरीज में फार्मूला क्या होता है, वन अपन सी बराबर, तो क्या हो जाएगा ये one upon five plus one upon five plus three by ten, ठीक है। क्योंकि इसका वन अपन करेंगे, जैसे कि one upon ten by three करेंगे तो ये थ्री बाई टेन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से आप इसका एल सी एम लेंगे तो दस ही आएगा, तो पाँच दूनी दस, यहाँ भी पाँच दूनी दस, दस से कम दस तीन आ गया ये, फिर तीन दो छः दो आठ हो गया ये, आठ बाई टेन हो गया, तो वन अपन सी बराबर, तो सी बराबर कितना आ गया बच्चों, टेन बाई एट, ठीक है। इसे आप काट भी सकते हैं, फाइव बाई फोर फैरेड, ये टोटल निकल गया, ठीक है। तो इस प्रकार से आप थोड़ा लंबे सवाल भी, बड़े सवाल को भी लगा सकते हैं, लेकिन क्या करेंगे चीज़ों को ध्यान में रखते हुए, ठीक है, कौन सा सीरीज में कौन सा पैरेलल में है, इस चीज़ पे आपका ध्यान होना चाहिए अच्छे से, आपको अच्छे से चार्ज को बांटिए, ठीक है, तो लगा सकते हैं, ठीक। मैं आपको कुछ और स्टैंडर्ड क्वेश्चन बता दे रहा हूँ, आप घर पे प्रैक्टिस करिएगा, अगर आपको डाउट हो तो पूछिएगा, ठीक है। थोड़े हार्ड हैं, ठीक, लेकिन आप करेंगे तो समझ में आएगा आपको। जैसे कोई बोल दिया कोई क्या है, क्यूब है, उसकी हर सरफेस पे क्या लगा है, कैपेसिटेंस लगा है, ठीक है। ये ऐसे जुड़ेगा, यहाँ भी लग जाएगा, ठीक है।
तो यहाँ से आप दो पॉइंट ले लीजिए ए और बी, ठीक है, इसके बीच में कैपेसिटेंस निकालिएगा, ठीक है, आप डिवाइड करके। थोड़ा हार्ड है, मैं बोला हूँ, आप लगाइएगा, नहीं आएगा तो मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन ये थोड़ा हार्ड है, ठीक, यानी पूरा क्यूब है, इसके हर फेजेस पे capacitor लगे हैं, इसके बीच में आप ए और बी के बीच में आपको कैपेसिटेंस लगाना निकालना है, ठीक है, लगाइएगा, आप किसी भी शेप के लिए निकाल सकते हैं, ठीक है। तो चलिए ये चैप्टर भी लगभग ख़त्म ही हो गया है। वान डी ग्राफ जनित्र एक टॉपिक बचा है, उसका भी प्रिंसिपल है, उसमें ज़्यादा कुछ है नहीं, आप लोग चाहे तो उसे पढ़ भी सकते हैं, ठीक है। वान डी ग्राफ जनित्र करके एक टॉपिक है, उसका प्रिंसिपल है, आप उसे पढ़ सकते हैं। अब हम क्या पढ़ेंगे, नेक्स्ट टॉपिक को, नेक्स्ट चैप्टर को जल्दी आगे बढ़ेंगे, क्योंकि इस चैप्टर में हमने लगभग सारी चीज़ों को डिस्कस कर लिया है, ठीक है। अब पांचवें चैप्टर की तरफ बढ़ेंगे, ठीक। पांचवा चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जिसे वैद्युत चालन बोलते हैं, ठीक है, इलेक्ट्रिक कंडक्शन, वो पढ़ेंगे। उसमें अलग अलग चीज़ें हैं, ओम का नियम है, आगे किरचॉफ का भी नियम है, ये सारी चीज़ों को हम पढ़ते रहेंगे, ठीक है बच्चों। आज के लिए मैं इतना ही रखता हूँ, धन्यवाद।